Hello friends, welcome to Topper's Target. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो force and laws of motion से रिलेटेड है। यहाँ पे हम first law, second law, third law of motion सीखने वाले हैं। Force के बारे में जानेंगे, मोमेंटम के बारे में जानेंगे। ये science का एक रियली वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो CTET, UP TET, K V S, REET और SuperTET जैसे एग्जाम्स में काफ़ी काफ़ी बार आ जाता है। और ये अगर हम देखें तो ये chapter 9 है NCERT बुक का फॉर class 9। तो चलिए शुरू करते हैं। सो force, force क्या है? Force is a external effort, बाहरी एफर्ट, बाहरी बल, बाहर के तरफ से आप कुछ भी किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, अब ऑब्जेक्ट के आउटर सरफेसेस पे आप कुछ भी अप्लाई कर रहे हैं, that is act as a force. तो जो भी एक्सटर्नल एफर्ट है आपका, ठीक है, और वो आप किसी बॉडी के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि अगर बॉडी रेस्ट पे है तो वो स्टॉप हो जाएगी, ओके। और बॉडी अगर किसी एक स्पीड से चल रही है तो, तो आपने उसकी स्पीड को चेंज कर दिया। आप अगर वो नॉर्थ डायरेक्शन में जा रही है, उस ऑब्जेक्ट को आपने एफर्ट लगाया तो वो अब साउथ में जाने लगी है या ईस्ट में जाने लगी है। तो इस तरीके से आप जब भी कभी एक एक्सटर्नल एफर्ट लगाते हैं किसी भी बॉडी पे, किसी भी शेप एंड साइज की बॉडी पे, तो वो Force कहलाता है। और ये किसी भी शेप साइज की जो बॉडी होती है, या हम किसी बॉडी का ही शेप और साइज चेंज कर दे, जैसे कि आपने देखा है जेल टाइप होते हैं, जेलीज होती हैं, हम दबाते हैं दब जाती है, वापस भी आ जाती है, तो हम शेप एंड साइज चेंज कर रहे हैं उसका। आटा है, आटा गूँथ लिया जाता है, then like, तो नीडिंग होने के बाद आप उसको दबाते हैं, वो अपनी शेप बदलता रहता है। तो this is like मिट्टी है कुम्हार के पास, तो वो भी एक एग्जांपल है आपका कि आप उसको Force, एक्सटर्नल एफर्ट्स अप्लाई करके उसकी शेप एंड शेप साइज को चेंज कर लेते हैं, that's known as force. तो Force के इफेक्ट्स क्या होते हैं? जैसा अभी तक हमने देखा ही है कि किसी बॉडी को रेस्ट पे ला देना, चलती हुई बॉडी को Force कहलाएगा। Force के ही इफेक्ट की वजह से वो रेस्ट पे आ गई है, और किसी रेस्ट वाली चीज़ को हमने मोशन में डाल दिया है तो भी वो Force की वजह से हुई है। किसी की स्पीड को हमने चेंज कर दिया है, 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती हुई चीज़ को हमने Force लगाया ना हो, 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाने लगी है, ठीक है। जैसे हमारा रॉकेट होता है, हम लॉन्च करते हैं उसको, स्टेशनरी पोजीशन पर होता है, हम Force अप्लाई करते हैं, Force अप्लाई करते हैं through the engine power, engine thrust की वजह से वो हवा में जाना शुरू होता है और स्पीड इंक्रीज करता है। तो रेस्ट से मोशन में आ गया है तो Force लगा है, बट वो Force थ्रू इंजन पावर से आया है। तो इस तरीके से ये एग्जाम्पल्स हैं हमारे Force के। तो हम बात करते हैं बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड फोर्सेस। तो these are the two types of forces. तो बैलेंस Force क्या होता है? If two force act on a body in opposite direction. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉडी है, और बॉडी के ऊपर जो Force एक्ट हो रहा है वो अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। तो एक बॉडी है और उसके ऊपर Force एक्ट हो रहा है F one and F two, and they are in opposite in direction. First thing is that they should be in opposite in direction, और जो दूसरा पॉइंट है कि दोनों इक्वल होने चाहिए। ओके, तो दोनों भी फोर्सेज इक्वल हैं, F one is equal to F two, तब हम इसको कहते हैं कि ये जो फोर्सेज हैं ये बैलेंस्ड फोर्सेज हैं। तो अल्टीमेटली क्या रिजल्ट होगा, क्या बॉडी मूव होगी लेफ्ट में राइट में? नहीं। बॉडी की जो पोजीशन है अगर वो रेस्ट पोजीशन है तो क्या वो मोशन में आएगी? नहीं। तो ये इनके इस, इस केस में बॉडी की जो स्टेट होती है वो चेंज नहीं होती है, ना उसकी शेप चेंज होती है ना उसका मोशन का स्टेट चेंज होता है। तो वो फोर्सेज होते हैं बैलेंस फोर्सेज। अब बात करते हैं अनबैलेंस फोर्सेज की। अनबैलेंस फोर्सेज आप देख सकते हैं, two forces act on body in opposite direction and if one force is greater than the other then the resultant force is not equal to zero. तो यहाँ पे क्या होगा कि जो एफ वन है और एफ टू है, जो दो फोर्सेज हम अपोजिट डायरेक्शंस में लगा रहे थे, उसमें से कोई एक ज़्यादा है कोई एक कम है, तो उस वजह से जो रिजल्टेंट Force होगा वो जीरो नहीं होगा। ओके, और इस वजह से बॉडी जो है वो किसी ना किसी मोशन में ज़रूर आएगी, यानी कि उसकी स्टेट ऑफ मोशन चेंज होगी। ओके, या उसकी रेस्ट में है तो मोशन में आ जाएगी, या उसका शेप और साइज चेंज हो जाएगा। So unbalance forces changes the state of rest और the motion of a body, जो मैंने अभी आपको बताया था। तीसरा जो हमारा यहाँ पॉइंट है हम वो देखते हैं force of friction, very important point. अभी जैसे आपको लग रहा होगा कि ये सारी चीज़ें काफ़ी ईजी हैं, पर एक्चुअली क्या हो जाता है कई बार कि आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होने की वजह से एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे गलत हो जाता है। सो, इसी वजह से जो सिंपल पॉइंट्स हैं इसकी आपकी रिवीजन हो रही है इस टॉपिक के थ्रू। तो Force ऑफ फ्रिक्शन पे वापस आ जाते हैं। तो is the force which oppose the motion of an object over a surface. ठीक है, सबसे पहली बात तो समझनी है कि ये एक Force है, फ्रिक्शन Force, जो अपोज करता है। कि अब किसका अपोज करेगा? मोशन का। ओके, तो ये मोशन का अपोज करता है और of a object over a surface. इसका मीनिंग है ओवर अ सरफेस। ये याद रखना, the only force, friction force, जिसका सरफेस के साथ ही सबसे बड़ा रिलेशन है, बाकी चीज़ों से इसे कोई मतलब नहीं है। मटेरियल क्या है, कौन सा मटेरियल है, इससे कोई मतलब नहीं है, पर उस मटेरियल का सरफेस कैसा है और जिस दूसरे मटेरियल के ऊपर वो रिलेटिव मोशन कर रहा है उस मटेरियल का सरफेस कैसा है, सरफेस बहुत मैटर करता है। ठीक है, तो सरफेस अगर रफ है तो फ्रिक्शन Force ज़्यादा है, सरफेस अगर बहुत स्मूथ है तो फ्रिक्शन Force कम है। तो आगे देख लेते हैं, जैसे कि बॉल जो रोलिंग होती है on a ground gradually slow down हो जाती है, धीरे धीरे हमने बॉल फेंकी ग्राउंड पे जा रही है और धीरे धीरे आखिर में जाके रुक गई। क्यों? क्योंकि उस पर एक उसके मोशन को कोई अपोज कर रहा था, जो अपोज कर रहा था वो था फ्रिक्शन Force, यानी कि ये मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में चलता है, ये हमेशा याद रखना है। और वो उसके कहाँ पे लग रहा था? सरफेस पे लग रहा था।
यानी जो भी उसका आउटर सरफेस था, जितना भी एरिया उसके टच में आता था ग्राउंड के साथ, वही एरिया के ऊपर ये अपोजिट Force लग रहा था। If we stop pedaling a bicycle it gradually slows down and comes to stop due to the force of friction. तो सेम केस है आपका, बाइक हो, कार हो, स्कूटर हो, ट्रक हो, सब धीरे धीरे रुक जाते हैं और ये फ्रिक्शन की वजह से ही होता है, क्योंकि फ्रिक्शन उनके मोशन को कंटिन्यूस अपोजिट कर, अपोजिट डायरेक्शन में Force करता रहता है, अपोजिट होता है फ्रिक्शन Force. तो ये फिगर भी है यहाँ पे आपको समझाने के लिए कि आप देख सकते हैं फ्रिक्शन जो है वो लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहा है, जबकि पुशिंग, पुशिंग Force जो है राइट डायरेक्शन की तरफ है और मोशन भी राइट डायरेक्शन में हो रहा है। तो फ्रिक्शन हमेशा मोशन के अपोजिट है। और object with the uniform motion will continue to move with the uniform motion if the force acting on it, pushing force and friction force are balanced. Okay, तो अब यहाँ बात हम कर लेते हैं इन कंटेक्स्ट ऑफ बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्सेस। अभी हमने पिछली स्लाइड में ही पढ़ा है बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड फोर्सेस। तो ये आपका जो फर्स्ट पैराग्राफ है ये बता रहा है आपको कि अगर बैलेंस्ड फोर्सेस लगे हुए हैं और अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है, यानी कि पुशिंग Force जो है वो राइट डायरेक्शन में लग रहा है, फ्रिक्शन Force जो है वो लेफ्ट डायरेक्शन में लग रहा है, और ये दोनों बैलेंस हैं, मीन्स इक्वल हैं। इन that case जो ऑब्जेक्ट है वो मोशन है, मोशन में ही रहेगा, स्टॉप है तो स्टॉप पोजीशन में ही रहेगा, यानी कि वो अपनी स्टेट ऑफ मोशन चेंज नहीं करेगा। आगे क्या लिखा है, दो पॉइंट आ जाते हैं अनबैलेंस फोर्सेस के बारे में, यानी कि अगर हमारा अनबैलेंस Force लगा हुआ है किसी मूविंग बॉडी के ऊपर तो उसकी स्पीड और डायरेक्शन ऑफ मोशन जो हो जाएगी वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, अगर अनबैलेंस Force किसी मूविंग बॉडी पर है तो उसकी स्पीड और डायरेक्शन चेंज होगी। क्यों? क्योंकि जो रिजल्टेंट Force है वो जीरो नहीं है, तो आइदर वो उसको स्लो डाउन करेगा और आइदर उसको इंक्रीज कर देगा। और अगर रिजल्टेंट Force मोशन की डायरेक्शन में नहीं है, किसी और डायरेक्शन में मोशन हो रहा है नॉर्थ में और रिजल्टेंट Force है ईस्ट डायरेक्शन की तरफ, तो बॉडी को हर हाल में ईस्ट की तरफ मुड़ना पड़ेगा और किसी और डायरेक्शन की तरफ चेंज होना पड़ेगा, डायरेक्शन में चेंज जरूर आना है। ओके, और अगर हमने अनबैलेंस Force को रिमूव कर दिया then it will continue to move with the speed it had acquired till then. तो अगर हमने वो अनबैलेंस Force हटा दिया तो वो सेम स्पीड से चलता रहेगा जो उसको पहले मिली हुई थी। अब हम बात कर लेते हैं गैलीलियो के एक्सपेरिमेंट ऑफ मोशन की, of an object on a inclined plane. ठीक है, तो गैलीलियो, आप सभी लोगों ने नाम सुना होगा, गैलीलियो एक अच्छे साइंटिस्ट रहे हैं जिन्होंने एक एक्सपेरिमेंट डिफाइन किया था और उस एक्सपेरिमेंट ऑफ मोशन में बताया गया था इंक्लाइंड प्लेन के कंटेक्स्ट में चीज़ें कैसे काम करती हैं। तो इंक्लाइंड प्लेन, अब आप यहाँ पे देखिए एक इंक्लाइंड प्लेन हमारे पास है, तो इस तरह का उन्होंने एक सेटअप तैयार किया और अगर हम इसको नॉर्मल स्कीमेटिक ड्राइंग डायग्राम से समझें तो ये आप देख सकते हो कि जो हमारी बॉल है वो एक इंक्लाइंड प्लेन से नीचे की डायरेक्शन में चलना शुरू करती है।
तो अगर इंक्लिनेशन सेम है, जैसे कि ये इंक्लिनेशन और ये इंक्लिनेशन सेम है, तो अगर एच हाइट से हमने बॉल फेंकी है तो वो रोल डाउन होते हुए नीचे आती है, then it will go up to the same height. But अगर इंक्लिनेशन वैल्यू को हमने कम कर दिया, जो स्लोप है वो बहुत थोड़ा सा डाउन कर दिया, उस केस में क्या होगा कि वो सेम हाइट को मूव पहुँचने के लिए उसको ज़्यादा ट्रेवल करना पड़ेगा। अगर हमने इंक्लिनेशन और डाउन कर दिया तो आप देखेंगे कि उसको और ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ रहा है, उसका जो ट्रैवल है वो इंक्रीज हो रहा है बेसिकली, ठीक है, जैसा जैसा हम उसका स्लोप चेंज कर रहे हैं। और अगर हमने उसका जो ये इंक्लाइंड प्लेन है, सेकंड इंक्लाइंड प्लेन को अगर हमने हॉरिजॉन्टल कंसिडर कर लिया, ठीक है, उस केस में क्या होगा कि अगर बॉल आएगी मूव होके, क्योंकि उसके पास एच हाइट से वो आई है, उसके पास एक अच्छी एनर्जी है, उससे वो नीचे आएगी, then it will roll on till till चलती चली जाएगी वो, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम इस केस में ये अज्यूम करके चल रहे हैं कि Force ऑफ फ्रिक्शन जैसी कोई चीज़ है नहीं, ओके, और वो चलती चली जाएगी क्योंकि कोई उस पर अनबैलेंस्ड Force अप्लाई नहीं होगा, कोई ऐसा रिजल्टेंट Force नहीं आया हुआ होगा जो उसको रोके या उसकी डायरेक्शंस को चेंज करे। So it will going and move till end, जहाँ भी, जहाँ तक भी जा सकती है वहाँ तक चलती जाएगी। ये इस पैराग्राफ में आपके लिखा है और you can read it once ताकि आपको थोड़ी सी और क्लैरिटी आ जाए। अब आ जाता है Newton's law of motion, very very important point. तीन लॉ है न्यूटन्स के और बहुत ही इजी एंड सिंपल हैं, बहुत अच्छे से समझने हैं आपको, क्योंकि यही सब चीज़ें आपको क्लियरिटी देती हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। जैसे कि कुछ तरह के क्वेश्चंस जो बनते हैं मोमेंटम रिलेटेड, वो यहीं से आएँगे, ठीक है। कुछ तरीके के जो क्वेश्चंस बनते हैं कि लाइक आपको कितना Force चाहिए एक गाड़ी जो स्टेशनरी पोजीशन पे खड़ी है उसको थोड़ा सा भी चलाने के लिए, थोड़ा सा भी आगे मूव करने के लिए कितना Force लगेगा। उसने उसका गाड़ी का मास दिया है, एग्जामिनर ने अलग अलग वैल्यूज़ दिए हैं, we have to implement that. और यही जो laws of motion है ना, तीन मोशंस जो भी मैं पढ़ाने वाला हूँ, on the basis of that you will easily clear all the things, ठीक है। तो शुरू करते हैं। So Newton law of motion में जो हमारा पहला पॉइंट है, क्या होता है कि फर्स्ट लॉ। अब फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर खड़ा है, स्टॉप पोजीशन में है, तो वैसे ही खड़ा रहेगा, और अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो मोशन में ही चलता रहेगा। कब तक, कब तक खड़ा रहेगा या कब तक चलता रहेगा? जब तक कोई अलग से Force उसके ऊपर अप्लाई ना हो, समझ रहे हैं? तो कोई Force जब तक कुछ अप्लाई नहीं होगा तब तक वो खड़ा रहेगा। अब जैसे कि छोटा बच्चा, हमने उसे कहा खड़ा हो जाओ भाई यहीं, वो खड़ा रहेगा, पर कुछ देर बाद वो हिल जाएगा। क्यों हिल जाएगा? हमने उसको कोई Force बोला, हमारे हमने कोई Force लगाया, पर नहीं, उसके दिमाग में एक कंसेप्ट शुरू हो जाता है, अरे उधर खिलौने की दुकान है, उधर जाके देखता हूँ, अच्छा उधर चिड़िया आके बैठी है, चलो उसे पकड़ता हूँ। सो उस पर कुछ एक्सटर्नल जो एनवायरनमेंट में जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी वजह से एक दिमाग पे इफेक्ट आता है कि उसे वहाँ जाना है, ठीक है, and that's why he starts moving. तो laws of motion जो है, फर्स्ट laws of motion जो है वो कहता है कोई भी चीज़, कोई भी ऑब्जेक्ट वहीं की वहीं रहेगी जब तक उस पर कोई Force अप्लाई नहीं होगा।
ठीक है। और यहाँ पे एक कंसेप्ट जो नया इंट्रोड्यूस करना पड़ता है वो है इनर्शिया। इनर्शिया क्या होता है? Natural tendency of object to remain in the state of rest और in the uniform motion called inertia. अभी यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं लॉज ऑफ मोशन में, तो हम यहाँ पे फ्रिक्शन Force को कंसिडर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम ये बात करें कि यूनिफॉर्म मोशन में क्या कहते हैं चलती ही रहेगी, तो आप कहोगे ऐसे तो कोई चीज़ चलती ही नहीं है, कोई चीज़ हमने चला के छोड़ी तो वो तो रुकती है, उसे तो बीच में पावर देते रहना पड़ता है तभी वो चलती रहेगी। तो बेसिकली ये कंसिडर किया जा रहा है कि फ्रिक्शन Force अप्लाई नहीं हो रहा है, और हम ये भी कह सकते हैं कि friction force kind of a unbalance force है या एक रिजल्टेंट है जो उसकी स्पीड को अफेक्ट करने वाला है। तो अगर वो नहीं है, कोई भी किसी भी तरह का कोई भी Force अप्लाई नहीं हो रहा है, then it will uniformly move, okay. और अगर वो स्टेट ऑफ रेस्ट में है तो वो it will be stay over there, वो कहीं नहीं जाएगी। सो ये इनर्शिया है, ओके। अब ये इनर्शिया क्या है? किसी ऑब्जेक्ट की टेंडेंसी है। ये ध्यान रखो, ये वर्ड जो टेंडेंसी का मतलब है उस ऑब्जेक्ट का ये बिहेवियर है। अगर उसे मोशन में छोड़ दिया तो वो मोशन में रहेगा, और अगर आपने उसको स्टॉप पोजीशन पे रेस्ट पे छोड़ा है तो वो रेस्ट में रहेगा। ये आपको बहुत ध्यान रखना है। और this that's why first law of motion को हम कहते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया भी, ठीक है, कि जो हमारे ऑब्जेक्ट की बिहेवियर है, टेंडेंसी है कि जहाँ खड़ा रहना है वहीं रहना है, जहाँ चलते रहना है चलते ही रहना है। तो यह है हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। एक एक्सपेरिमेंट से भी आप देख सकते हो कि जैसे एक गिलास के ऊपर हमने एक पेपर रखा है और उसके ऊपर एक कॉइन रखा है, या एक कार्डबोर्ड रखा है उसके ऊपर एक कॉइन रखा है, और आप कार्डबोर्ड को बहुत तेज़ी से अपने फिंगर से स्ट्राइक करते हो तो कार्डबोर्ड को मोशन मिल गया, Force मिल गया, वो फटाक से चलने की कोशिश करता है, but at the same time इतने कम फ्रैक्शन ऑफ टाइम के लिए वो अपना जो मोशन है वो ट्रांसफ़र नहीं कर पाता किसको, कॉइन को। और कॉइन क्या की टेंडेंसी क्या रहती है, मैं तो रेस्ट में हूँ, मैं रेस्ट में ही रहूँगा, ओके। बट उसको टाइम ही नहीं मिला पेपर को या कार्डबोर्ड को ट्रांसफ़र करने के लिए मोशन टू द, अ, कॉइन, तो वो क्या होगा, वो वहीं रह जाएगा और वो गिर जाएगा। अगर यही केस होता कि हमारा मोशन जो है ट्रांसफ़र करने का टाइम मिलता है, यानी कि आप बहुत धीरे से कार्डबोर्ड को खिसकाते, तो आप नोटिस करोगे कि कार्डबोर्ड के साथ ही कॉइन मूव हो जाएगा, ठीक है। बट आप, आप उसको फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में स्ट्राइक कर रहे हैं Force के साथ, तो वो मूव नहीं होगा कॉइन, क्योंकि कॉइन की टेंडेंसी है वो रेस्ट में रहेगा, ठीक है। देखिए इनर्शिया के जो एग्जाम्पल्स हैं आप देख सकते हैं। तो अगर आपने कैरम बोर्ड खेला है, एक एग्जांपल देखिए, कैरम बोर्ड खेला है तो कैरम बोर्ड में जो कॉइन्स होते हैं हम उसको स्ट्राइकर से स्ट्राइक करते हैं, तो अगर हमने उनको स्टैकिंग की हुई है, एक के ऊपर एक कॉइन्स को रखा हुआ है और हमने स्ट्राइकर से स्ट्राइक किया, तो आप देखोगे नीचे वाली कॉइन निकल के सीधा चली जाती है और बाकी स्टैकिंग एज इट इज़ नीचे खिसक जाती है एक कॉइन। तो क्योंकि बाकी सब अपना इनर्शिया रखती हैं जो इनर्शिया ऑफ रेस्ट है, और एक ही को मोशन मिला फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए और निकल गया वो बाहर। तो ये चीज़ होती है। अभी दूसरा जैसे एक और एग्जांपल है कि आप कार में बैठे हैं और ड्राइवर ने ब्रेक लगाया, या बस में बैठे हैं ड्राइवर ने ब्रेक लगाया और आप सीधा आगे वाली सीट से टकराने लगते हैं। आप जहाँ बैठे हैं आपका जितना एरिया सीट के साथ टच है वो तो मोशन कैप्चर कर लेता है कि भाई अभी ब्रेक लग रहे हैं, सो हैज़ टू स्टॉप। बट जो अपर बॉडी है हमारी, यानी कि हमारी चेस्ट, चेस्ट से अपर एरिया, हेड, तो वो नहीं इतनी तेज़ी से एडप्ट कर पाता उस मोशन को, और वो मोशन में ही रहता है। यानी कि डीएक्सेलरेशन हो रहा है, रुक रहा है vehicle trying to get in the rest state, और हमारी जो अपर बॉडी है वो still in that same motion, तो वो क्या होती है, try to strike the seat next to the person. और तीसरा एग्जाम्पल है लाइक हम बस में खड़े रहते हैं, सेम चीज़ होती है कि हमारे हाथ हमने पकड़ के रखे हैं, पैर हमारे ज़मीन में पर टच है, तो जब बस रुकती है या बस चलना शुरू करती है तो हाथ और पैर, तो फ्लोर के साथ पैर रहते हैं और हाथ जो रहते हैं हमारे हैंडल के साथ रहते हैं, तो वो दोनों तो मोशन में चले जाते हैं काफ़ी जल्दी, पर बाकी जो बॉडी, मिडल बॉडी पार्ट है हमारा, एब्डोमेन से लेके चेस्ट, हेड, और ये सब क्या करते हैं, they will be in inertial state of rest. और जब बस मोशन शुरू करती है तो it will apply towards the back side, हमें एक Force फील होता है बैक साइड में, वो क्या होता है, इनर्शिया ऑफ आवर बॉडी, कि वो रेस्ट में ही थी और अभी वो रेस्ट में ही रहना चाहती है क्योंकि अचानक से बस चल गई है, उस पर अभी तक मोशन ट्रांसफ़र नहीं हो पाया। अब आ जाते हैं इनर्शिया एंड मास के कंसेप्ट को समझ लेते हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट और ज़रूरी कंसेप्ट है। तो अभी जो क्या होता है कि इनर्शिया है क्या, इनर्शिया है क्या, इनर्शिया मास पे डिपेंडेंट वाली चीज़ है, ठीक है। अगर कोई बड़ा व्हीकल है, एक टन वेट है उसका, हंड्रेड के जी का कोई ऑब्जेक्ट है और एक दस के जी का एक ऑब्जेक्ट है, तो हंड्रेड के जी का जो ऑब्जेक्ट है उसके पास ज़्यादा इनर्शिया है और जो टेन के जी का ऑब्जेक्ट है उसके पास कम इनर्शिया है। ये हम कैसे समझ सकते हैं? देखिए बहुत ईजी सी बात है, आपको टेन के जी का एक ब्लॉक मूव करना है, ठीक है, तो मूव करने के लिए आपको क्या है, उसकी जो इनर्शिया, उसका जो इनर्शिया है, इनर्शिया क्या है, टेंडेंसी है उसकी कि मैं तो रेस्ट पे हूँ, रेस्ट पे ही रहूँगा, उस ऑब्जेक्ट की टेंडेंसी है। अब आपको उस ऑब्जेक्ट की उस टेंडेंसी को ख़त्म करना है, ओवरकम करना है, उसको ओवरटेक करना है, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक Force अप्लाई करना पड़ेगा ताकि वो एक मोशन में आए। तो वो Force कितना अप्लाई करना है मिनिमम, आपको वो Force मिनिमम अप्लाई करना है उसके इनर्शिया वैल्यू के इक्विवेलेंट। और इनर्शिया जनरली क्या होता है, उसका वेट होता है, और वेट क्या होता है, एम जी होता है, mass into acceleration due to gravity, ठीक है, that is nine point eight one metre per second square, okay. तो मास इंटू जी जो कि वेट होता है, तो ये उसका इनर्शिया होता है। तो उसकी इनर्शिया की क्या टेंडेंसी है, it remains to be in the rest. तो टेन के जी वाले का आपका इनर्शिया कम आएगा और हंड्रेड के जी वाले का इनर्शिया ज़्यादा आएगा, उसको ज़्यादा Force अप्लाई करने के बाद ही मोशन मिलेगा, और जो टेन के जी वाला है वो कम Force के बाद भी मोशन में आ जाएगा।
ठीक है, अब आ जाता है वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है मोमेंटम। मोमेंटम ये जो यहाँ पे आपका लिखा है P is equal to M V, आप बहुत अच्छे से याद रख लिए, ये P और एम वी ही आपका सारा खेल करता है। ठीक है, ये ऐसी चीज़ है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है किसी भी टॉपिक में, किसी भी एग्जाम के लिए, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। जब एक क्वेश्चन बनता है कि एक मार्बल दूसरे मार्बल से स्ट्राइक करता है, ठीक है, या एक बॉल दूसरे बॉल से स्ट्राइक करती है, तो पहले की वेलोसिटी ये थी, दूसरे की वेलोसिटी अब क्या हो जाएगी, क्योंकि दूसरी पहले इनिशियल पे रेस्ट में थी, अब बाद में मोशन में आ गई, तो पहले की क्या होगी, दूसरे की क्या होगी, दूसरे की कितनी थी, पहले की कितनी थी, इस तरह से बहुत कंफ्यूजिंग सा स्टेट कर देते हैं। और जबकि ये खाली P is equal to M V पे सोल्व हो जाता है, कुछ भी नहीं करना आपको। ठीक है, तो momentum of a body is the product of mass and velocity. तो एक बात तो आप समझ लीजिए, मोमेंटम एक, एक अच्छी सी एक आप समझ लीजिए एक उसका करेक्टरिस्टिक है किसी भी बॉडी की, और वो करेक्टरिस्टिक्स आई कैसे उस बॉडी में, मास तो उस बॉडी पे था ही और उस बॉडी को आपने वेलोसिटी दी है, उस वजह से उसके पास वो एक करेक्टरिस्टिक्स आ गई और उसका नाम हमने रख दिया मोमेंटम। ठीक है, एक पावर आ गई उसके पास, ठीक है, उसका नाम है मोमेंटम। ठीक है, तो अब आगे देख लेते हैं कि मोमेंटम की यूनिट क्या होगी। देखो मास की यूनिट केजी है, वेलोसिटी होती है मीटर पर सेकेंड, तो इसकी यूनिट हो जाती है केजी मीटर पर सेकेंड। अब क्या एग्जाम्पल क्या है इसके मोमेंटम। अब मोमेंटम इस तरीके से है जैसे कि कोई, जैसे नशा हमने शुरू किया था तो वो ट्राइंग टू रेस्ट और ट्राइंग टू मूव, जो भी उसकी टेंडेंसी है वो उसी में रहेगी, जैसी भी उसकी स्टेट ऑफ मोशन है वो उसी में रहने वाली है ऑब्जेक्ट। तो इसी कंटेक्स्ट में मोमेंटम क्या करती है कि अगर हम एक ट्रक है जो मूविंग ट्रक है, स्लो स्पीड से मूव हो रहा है, can a kill a person standing in its path because of its heavy mass of the truck. A bullet of ma-, small mass when fired from a gun can kill a person because of large velocity of the bullet. आप, आप समझ पा रहे हैं इस चीज़ को कि हमने यहाँ पे जो दो एग्जाम्पल दिए हैं, आप समझिए, एम वी यानी कि पहला केस है ट्रक, मास ज़्यादा वेलोसिटी कम, बट स्टिल वो किसी भी पर्सन को किल कर सकता है। अगर उसकी वेलोसिटी 20 किलोमीटर पर सेकेंड, 20 किलोमीटर पर आवर भी है तो भी it can affect the state of the person. But अगर हम बुलेट के केस में देखें तो उसका मास बहुत कम है बट वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, तो क्या होगा, पहले केस में क्या होगा कि ट्रक ने आदमी को गिरा दिया, उसके ऊपर से चढ़ के चला गया, ठीक है, या टक्कर मारी और आदमी दूर उड़ के गिरा, ठीक है, दो ही केस बैठते हैं। पर जो बुलेट के केस में क्या है, आदमी वहीं का वहीं रहता है, बुलेट अंदर से चली जाती है। क्यों? मोमेंटम ही बहुत हाई है उसका, आप अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। एक 10 20 30 50 ग्राम की बुलेट होती है और उस पर जो वेलोसिटी अप्लाई हुई है वो इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि वो चीर देती है। आगे से उसकी शेप भी ऐसे रखी कि ताकि वो ईजिली चीर सके।
ठीक है, तो मोमेंटम, यहाँ पे एक और चीज़ आने वाली है, मोमेंटम कंजर्वेशन, कि बॉडी की मोमेंटम कंजर्व रहती है, और वो भी हम आगे देखेंगे, तभी हमारा ये फॉर्मूला आएगा M V, M V mass, V is velocity, और जब हम दो बॉडी के स्ट्राइकिंग की बात करते हैं तो M one V one, M two V two, यानी कि दो डिफरेंट बॉडीज होती हैं डिफरेंट मास की, उनकी डिफरेंट वेलोसिटी, और हमारे यहाँ ये फॉर्मूला शुरू हो जाता है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का, M one V one is equal to M two V two. ठीक है, तो अभी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम। Newton second law of motion. ठीक है, अब Newton second law of motion momentum पे ही बेस है, इसीलिए आपको मोमेंटम पहले बता दिया था। तो यहाँ पे क्या आता है, द रेट ऑफ चेंज। देखिए, एक तो ये आप समझ जाइए इस बात का मीनिंग हमेशा कि रेट ऑफ चेंज का क्या मतलब होता है। ठीक है, तो रेट ऑफ चेंज जो होता है वो हमेशा टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होना होता है, रेट ऑफ चेंज। ठीक है, किसका, मोमेंटम का। ठीक है, अगर हम ध्यान से देखें तो मोमेंटम क्या था, एम वी, अब उसका रेट ऑफ चेंज आ रहा है तो यानी कि नीचे टी से डिवीजन होगी, रेट ऑफ चेंज। ठीक है, rate of change of momentum of an object is proportional to applied force. ठीक है, तो जो मोमेंटम का rate of change of momentum है वो प्रोपोर्शनल है अप्लाइड Force के in the direction of force. ठीक है, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या एक कंसेप्ट है, जैसे कि इनिशियल मोमेंटम है किसी बॉडी का M U, U is the initial velocity, M is the mass. Final momentum है M V, M is the again mass, V is the final velocity. तो यानी पे दोनों जगह पे एम कॉमन है और यू और वी जो है वेलोसिटीज है जो चेंज हुई है। ठीक है, तो हम चेंज इन मोमेंटम बोलेंगे, यानी कि P two minus P one. देखो change in momentum is P two minus P one, but जब हम बोलेंगे rate of change of momentum, ठीक है, तो हमारे पास ये आ जाएगा टी डिवीजन में आ जाएगा। ठीक है, तो M V minus U divide by T. ठीक है, इसमें आई थिंक कोई डाउट नहीं है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत ईजी है ये। और हम ये प्रोपोर्शनल हमने बोला था कि ये चीज़ प्रोपोर्शनल होती है, तो प्रोपोर्शनल का साइन लगाया यहाँ पे, और बाद में हमने इसको एक के कांस्टेंट से इक्वल किया है। ठीक है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लगा के, और अल्टीमेटली हम उस कांस्टेंट की वैल्यू को अगर वन कंसिडर कर लेते हैं, देन हमारा जो Force की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी मास इंटू एक्सेलरेशन, क्योंकि velocity divide by time is acceleration. ठीक है, तो इसकी यूनिट हो जाएगी आपकी केजी पर metre second square, KG metre पर सेकेंड स्क्वायर। और हम इसको न्यूटन भी बोलेंगे क्योंकि न्यूटन ने ही ये बताया था। तो यूनिट को हम न्यूटन भी बोलते हैं। किस यूनिट को? केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये क्वेश्चन बन जाता है कि newton is defined as unit, SI unit और the unit of force which is newton in SI termed as, वहाँ पे आपको ऑप्शन मिल सकते हैं KG metre per second, KG metre पर सेकेंड स्क्वायर, केजी मीटर और केजी सेकेंड स्क्वायर, कुछ इस तरह से ऑप्शन दे दिए जाएंगे, तो आपको ये याद रखना है।
अब आ जाते हैं Newton's third law of motion. बहुत लोगों को पता है और अच्छे से याद यही वाला रहता है, जो है हमारा कि इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। जैसे करते हैं लोग, एक लड़के ने दूसरे के मारा थप्पड़ तो दूसरे ने भी घुमा के दिया एक मुक्का, तो this is the equal and opposite reaction. तो to every action there is an equal and opposite reaction that is called as Newton's third law of motion and they act on different bodies. यानी कि फर्स्ट जो एक्शन होगा वो दूसरी बॉडी पे था, बॉडी नंबर टू पे, तो दूसरा जो एक्शन होगा वो जो या जो रिएक्शन होगा वो बॉडी नंबर वन पे होगा। तो अब हम ये एक एग्जांपल देख लेते हैं कि हमने एक स्टेशनरी वॉल के साथ ये दो स्प्रिंग बैलेंसेस लगा दिए और हमने उसको मूव किया इस डायरेक्शन में। तो क्या हुआ, लेट सपोज हमने उसको हंड्रेड न्यूटन Force से मूव किया, तो आपको दोनों स्प्रिंग में हंड्रेड न्यूटन ही दिखेगा। क्या होगा कि हमने ए को मूव किया, ए को पकड़ा और उसको मूव किया, तो ए मूव कर तो रहा है पर हो क्या रहा है कि वो बी को पर Force लगा रहा है। किस वैल्यू से Force लगा रहा है, सेम वैल्यू से। अब बी Force लगा रहा है पर बी तो स्टेशनरी है, वो मूव नहीं हो सकता, तो वो क्या करेगा, वो उल्टा Force लगाएगा किसके ऊपर, ए के ऊपर। तो यहाँ पे दो Force हो जाएंगे, एक हो जाएगा एफ ए बी यानी ए ने बी पे लगाया, दूसरा Force हो जाएगा एफ बी ए यानी कि जो Force बी से ए को लगा। ठीक है, तो ये एक गुड एग्जांपल है इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन का। वैसे एग्जांपल्स बहुत भी हैं, लाइक हम गन फायरिंग करते हैं तो उसमें एक हमें रिकॉइलिंग Force फील होता है। ठीक है, हम जब बोट से निकलना चाह रहे होते हैं, किनारे पे आना चाह रहे होते हैं, तो हम जंप करने की कोशिश करते हैं, तो उस समय बोट बैक साइड मूव हो जाती है और हम आगे जंप हो जाते हैं। ठीक है, फिर है जैसे ये देख सकते हैं आप recoil force of the gun, ठीक है, बोट जंपिंग, तो ये आप इजीली देख सकते हैं, आपको इतना आइडिया है। ठीक है, आगे पॉइंटों पे बढ़ते हैं। ये आप देख सकते हैं एक एग्जांपल है कि एक बैलून अगर हमने चिपकाया है टेप वगैरह से और लाइक हम उसको छोड़ देते हैं या हमने मूव किया, तो आप देखेंगे जिस डायरेक्शन में वो एयर को फ्लो को एग्जैक्ट करेगा, बाहर निकालेगा, उसके अपोजिट डायरेक्शन में वो मूव होगा। वो the same principle use with the rocket. मैंने पहले इस लेक्चर में आपको बताया रॉकेट किस तरह से काम करता है। वो अपना Force जो है, थ्रस्ट जो है, वो अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई करता है, उसका मोशन दूसरे डायरेक्शन में होता है। तो एक्शन वो अप्लाई करता है लोअर डायरेक्शन में, एंड उस लोअर डायरेक्शन में अप्लाई करेगा तो उसका मोशन अपर डायरेक्शन में होगा। तो इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन। तो अभी वही टॉपिक आ गया जो मैं कह रहा था आपको कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का, कि sum of momentum of two object before collision is equal to the sum of momentum of after collision provided there is no unbalanced forces acting on them. तो अनबैलेंस्ड फोर्सेस कोई नहीं लगने चाहिए, जैसे कि हमारा फ्रिक्शन Force वगैरह ना लग रहा हो, उस केस में हमारा जो sum of momentum of two object है वो इक्वल होगा before collision and equal होगा आफ्टर कोलिजन, ठीक है। इसमें सीधी सी बात है, आपको थोड़ा ध्यान से समझना है ये किस तरीके से है। देखो अगर मैं बोलता हूँ कि P1 जो है मोमेंटम है किसका, बॉडी ए का, ठीक है, या मैं पी ए लिख लेता हूँ इसको, ठीक है, तो या P1 बोल लेते हैं, चलो। तो P1 मोमेंटम है बॉडी ए का, बिफोर कोलिजन की बात हो रही है, और P2 जो है मोमेंटम है बॉडी बी का, ठीक है। तो इन दोनों का जो सम है वो इक्वल होगा मोमेंटम ऑफ फर्स्ट प्लस में मोमेंटम ऑफ सेकंड, और ये क्या है, सी लगा रहा हूं मैं यहाँ क्योंकि ये आफ्टर कोलिजन है, तो momentum of first body after collision plus momentum of second body after collision. तो यही चीज़ आपको समझाई गई है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसको बहुत ध्यान से तो M A is equal to U A, यानी कि ये आ गया हो गया आपका पी ए बिफोर कोलिजन, यानी कि initial velocity of U A मतलब initial velocity of mass A, U B is equal to initial velocity of mass B, इन दोनों का सम इक्वल होगा, किसके इक्वल होगा, पी वन सी, यानी कि वी ए जो वेलोसिटी है वो है वेलोसिटी आफ्टर कोलिजन, ओके, और the final velocity after collision, but after collision. तो मोमेंटम होगा M A V A after collision, जिसको मैं बोल रहा था पी वन सी, ओके, और पी टू जो हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा momentum of body B after collision, तो पी टू सी लिखूंगा मैं इसे, ठीक है। तो P one plus P two is equal to P one C and plus में पी टू सी, ओके। यही सब चीज़ों को यहाँ पे इजीली फॉर्मेट में समझाया गया है और मैंने आपको इसे सीधा सीधा समझा दिया, आप इसको एक बार रीड आउट करके समझ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Thank you for watching guys, and अगर आपको ये पसंद आया है वीडियो और ये टॉपिक अच्छा लगा है और इस तरह के और टॉपिक्स आपको चाहिए, इन डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, बताइए, और we will try to implement more things with your feedbacks. Thank you.